हेलो स्टूडेंट, इस लेक्चर में बात करेंगे Partial Differential के बारे में। अगर आपका फंक्शन अगर एक सिंगल वेरिएबल है तो हम किस तरह से निकालते थे इसका डिफरेंशियल? मतलब अगर आपका कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, अगर आपको इसका डिफरेंशियल निकालना है तो हम सिंपल लिखते थे d upon d x f x, या फिर हम इसको सिंपल बोल देते थे एफ डैश एक्स। इस तरह से हम इसका डिफरेंशियल निकालते थे। पर अगर आपका फंक्शन एक से ज़्यादा वेरिएबल का है तो फिर हम डी अपॉन डी एक्स का यूज़ नहीं कर सकते वहाँ पर, क्योंकि हमें अलग अलग वेरिएबल के लिए इसका डेरिवेटिव कैलकुलेट करने होंगे। तो करते कैसे हैं, जिस वेरिएबल के लिए आपको कैलकुलेट करना है आप पहले उस वेरिएबल के रेस्पेक्ट में डिफरेंशियल निकालें और जो दूसरा वेरिएबल है उसकी जितनी भी टर्म्स उसके अंदर लिखी हुई हैं उनको आपको कांस्टेंट रखना होगा। ठीक है, तो आपका जो एक वेरिएबल के लिए उसका निकल जाएगा। ठीक है, ऐसे ही उसका जो आपको दूसरा वेरिएबल गिवन है उसके लिए आपको डिफरेंशियल निकालना होगा और बाकी के जो वेरिएबल गिवन है उन्हें आपको कांस्टेंट रखना होगा। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पर हम ले लेते हैं कि हमारा u है वो एफ एक्स वाई है, यहाँ पर दो वेरिएबल है एक्स और वाई। अब u का हमको क्या निकालना है और डिफरेंशियल निकालना है, तो यहाँ पर हम सिंगल वेरिएबल के लिए नहीं निकाल सकते क्योंकि यहाँ पर दो वेरिएबल है, तो पहले एक्स के लिए निकालना होगा फिर वाई के लिए हमें यहाँ पर इसे कैलकुलेट करना होगा। तो यहाँ पर हम d जो सिंबल होता है d उसका यूज़ नहीं करते, वहाँ हम डेल का डेल सिंबल का हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो यहाँ लिखेंगे हम del u upon del x, तो ये Partial Differential को डिनोट करता है। तो पहले आपने क्या निकाला, एक्स के रेस्पेक्ट में निकाला, यहाँ पर y को आपको क्या रखना होगा, जितनी भी y की टर्म्स होंगी उन्हें आपको कांस्टेंट रखना होगा, तब आप निकाल सकते हैं del u upon del x. और इस वेरिएबल जो आप डेरिवेटिव निकालेंगे इसको हम you x variable से डिनोट कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे ही हमें y के लिए निकालना होगा क्योंकि x का काम कंप्लीट हो चुका है, y के लिए हमें डिफरेंशियल निकालना होगा। तो यहाँ पर हमें x को कांस्टेंट रखना होगा और इस डेरिवेटिव का जो सिंबल है, जो वेरिएबल है यू वाई से हम इसे डिनोट कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे अगर आपको हायर ऑर्डर इसके डिफरेंशियल निकालने हों तो हम यहाँ पे इसको लिख सकते हैं del u del square u upon del x square, उसको हम बोलेंगे you x x. ठीक है, और ये जो del square u upon del x del y है इसका मतलब होता है del u upon del y के रेस्पेक्ट में आपने कोई डिफरेंशियल निकाला है उसे आप फिर से क्या कर रहे हैं, डेल एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशियल कर रहे हैं, तो उसको बोलेंगे del square u upon del x del y, और उसको हम डिनोट करेंगे you x Y से। ठीक है, ऐसे ही वाई के रेस्पेक्ट में डबल Differential निकालेंगे तो उससे हम बोलेंगे यू वाई वाई. कहीं पर आपको P Q R S T ये जो वेरिएबल है इनसे भी इसको रिप्रेजेंट किया हुआ देखा जा सकता है, तो वहाँ अगर P Q R S T भी अगर दिया हुआ है तो भी कोई गलत नहीं होगा, आप उन वेरिएबल्स को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो अब आगे की अगर हम बात करें तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलना। इसके कुछ रूल्स हैं, ठीक वैसे ही जैसे हमने जो हमारा नॉर्मल जो डिफरेंशियल है डी अपॉन डी एक्स वाला जो डिफरेंशियल है उसमें जो हम यूज़ करते थे ठीक वही हमें स्टेप इसके अंदर भी फॉलो करना है, बस फ़र्क इतना सा है कि यहाँ पे दो वेरिएबल आ गए हैं बस। ठीक है, तो चलो दो या दो से ज़्यादा की बात करेंगे तब, तो यहाँ पे दो हैं तो हम दो की बात करेंगे। यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन है जेड एक्स वाई जो u x y plus v x y का कॉम्बिनेशन है। ठीक, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, सबसे पहले x के रेस्पेक्ट में निकालना होगा। तो हम क्या करेंगे, del u upon del x निकालेंगे plus del v upon del x निकालेंगे। तो x का काम कंप्लीट हो गया, ठीक है। ऐसे हमें y के रेस्पेक्ट में निकालना है del z upon del y, तो हम यहाँ पे निकाल लेंगे del u del u upon del y plus del v upon del y। इस तरह से हमें ये जो एडिशन ऑफ फंक्शंस हैं उनको हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना होगा इस तरह से, ठीक। दूसरा जो है वो है डिफरेंशियल कोएफिशिएंट ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ प्रोडक्ट है तो हम यहाँ पर यहाँ पे लिखा हुआ u x y multiply v x y है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए, क्योंकि हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो उसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी हमें ना दिखे लिखते वक्त, तो बहुत ईजीली हमें समझ में आ जाए, तो हम इसको u डॉट वी लिख देते हैं। ये अंडरस्टूड है कि u x y का फंक्शन और v x y का फंक्शन है। तो यहाँ पर हम क्या बोल देते हैं, इस फंक्शन को बोल देते हैं फर्स्ट और उसको बोल देते हैं हम सेकंड। अब यहाँ पर क्लियरली आपको दिखाई दे रहा होगा कि हमने जो प्रोडक्ट वाला जो रूल होता था डिफरेंशियल का, ठीक वही रूल इसके अंदर फॉलो होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे del z upon del x. तो पहले क्या करेंगे, हम फर्स्ट फंक्शन को छोड़ेंगे और जो सेकंड फंक्शन है डेल we, इसे हमें एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशियल करना, प्लस अब हम सेकंड को ऐसे ही रहने देंगे और u को हमें इस तरह से डिफरेंशियल करना होगा। तो ये x की बात हो गई। अभी क्या ये कंप्लीट हो गया? नहीं, हमने केवल x के रेस्पेक्ट में ही इसे ड्राइव किया है। अब हमें इसे y के रेस्पेक्ट में ड्राइव करना होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे del z upon del y, तो यहाँ पर होगा u dot del v upon del y plus v del u upon del y। इस तरह से जो प्रोडक्ट वाला रूल है बिल्कुल वैसे ही हम इसको फॉलो करेंगे जो हमने नॉर्मल डिफरेंशियल में हमने इसको पढ़ा हुआ है। बस फ़र्क क्या है, इसमें दो वेरिएबल आ गए हैं या दो से ज़्यादा वेरिएबल होंगे तो भी हमें यहाँ पर इसी तरह से अलग अलग वेरिएबल्स के लिए डिफरेंशियल कैलकुलेट करना होगा। नेक्स्ट आते हैं differential coefficient of a quotient. अगर डिवीजन फॉर्म में है तो क्या करें, इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए u अपॉन we लिख देते हैं। अब क्लियर आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें करना क्या है। x के रेस्पेक्ट में जब हम निकालेंगे तो हम सेकंड फंक्शन को एज इट इज़ ऐसे ही रहने देते हैं, फिर हम फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशियल निकालेंगे, माइनस फर्स्ट ऐसे ही रहेगा, del v upon del x आएगा और डिवाइड में क्या आएगा, जो भी डिनोमिनेटर में है उसका स्क्वायर, ठीक है। ऐसे ही del z upon del y के लिए हम कैलकुलेट करेंगे तो v del u upon del y minus u del v upon del y upon v square. तो इस तरह से जो कोशेंट वाला जो फंक्शन है या फॉर्म है उसे हम सॉल्व कर सकते हैं। अब आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट रूल पर, coefficient of function of function. मतलब क्या है, यहाँ पर हम ले सकते हैं कि z जो है वो u का फंक्शन है और u क्या है, xy का फंक्शन है। अब इसको Partial Differential हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, del z upon del x हमें निकालना है, क्योंकि अल्टीमेटली में x और y की फॉर्म में ही निकालना है। बस यहाँ पे क्या है, ये u का फंक्शन है। तो क्या किया जाए, हमें करना ये होगा कि del z upon del x तो लिखना ही है। अब ये फॉर्म कब मिलेगी, हम एक काम करते हैं डेल u का मल्टीप्लाई कर देते हैं और डेल u का डिवाइड कर देते हैं। इससे हमें इंफॉर्मेशन क्या मिलेगी, del z upon del u मिला और दूसरा क्या मिला, del u upon del x मिला। सेपरेट कर देते हैं, थोड़ा सा हम इसको रीअरेंज कर देते हैं। तो इसका जो मतलब है del z upon del u का मतलब, सबसे पहले z को आप किसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशियल करें, u के रेस्पेक्ट में करें, उसके बाद आप u जो फंक्शन है एक्स वाई का उसे आप x के रेस्पेक्ट में करें। ठीक ऐसे ही हमें del z upon del y का करना है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर del z upon del u multiply del u upon del y। इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। उम्मीद है ये जो रूल्स हैं आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब इन रूल्स को हमें अपने न्यूमेरिकल में फॉलो करना है। आगे चलने इससे पहले एक अपील, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलना। तो चलो अब न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं। ये जो है ये हमारा पहला न्यूमेरिकल है, इसमें गिवन है u equal to f y upon x और प्रूफ करना है x del u upon del x plus y del u upon del y equal to zero. तो आप करेंगे कैसे इसको, हम अपने रूल को फॉलो करेंगे, del u upon del x, यानी कि हमें पहले इस फंक्शन का डिफरेंशियल निकालना होगा f dash y upon x. अब बचा क्या, वाई अपॉन एक्स है, इसका अलग से मैं डिफरेंशियल निकालूंगा। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि एक्स के रेस्पेक्ट निकालना है तो वाई को आपको कांस्टेंट रखना होगा। तो वाई अगर इसमें से कांस्टेंट रखें तो सिर्फ वाई अकेला बाहर रह जाएगा और वन अपॉन एक्स का हम डिफरेंशियल करेंगे तो क्या आता है, वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ये डिफरेंशियल में हमें मिलता है। थोड़ा रीअरेंज कर लेते हैं इसको, f dash y upon x और यहाँ लिख सकते हैं हम minus y upon x square. ठीक है, जरा यहाँ देखो हमें u del u upon del x तो मिल गया और इस न्यूमेरिकल का जो फर्स्ट पार्ट है इसको देखो जरा, इसमें क्या आ रहा है, x आ रहा है। तो क्या यहाँ पर हम x का मल्टीप्लाई कर दें दोनों इक्वेशन में, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं x del u upon del x is equal to तो f dash y upon x, और ये चूंकि माइनस का है तो माइनस का यहाँ पर हम बाहर इसे लिख देते हैं और यहाँ पर मिलेगा y अपॉन एक्स मिलेगा। क्लियर है, इसको हम बोल देते हैं फर्स्ट इक्वेशन। अब हम ले लेते हैं सेकंड को, तो डेल you upon, अब हमें निकालना है y के रेस्पेक्ट में, तो f dash y upon x होगा और अब y के रेस्पेक्ट में निकालना है तो x कांस्टेंट हमें लेना होगा, तो वन अपॉन एक्स हमें केवल मिलेगा, क्योंकि x कांस्टेंट लेना है, y का हमें डिफरेंशियल करना है, तो y का डिफरेंशियल वन हो जाएगा। अब जरा इसका जो सेकंड टर्म है उसे देखिए, y लगा हुआ है, क्या हमें यहाँ पे कहीं y मिल रहा है? ठीक है, तो क्या करते हैं यहाँ पर y का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो y का मल्टीप्लाई कर देंगे, पूरी इक्वेशन में y का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हमारा ये वाला टर्म हमें मिल जाएगा। ठीक है, चलो y del u upon del y लिखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, f dash y upon x, और y का हम कर ही रहे हैं मल्टीप्लाई तो उसको हम इसके साथ लिख देते हैं सेकंड इक्वेशन। यहाँ पे हम क्या करते हैं, add first equation and second equation. क्यों कर रहे हैं ऐसा, क्योंकि जरा देखो सारी टर्म्स हमें लगभग एक जैसी ही मिल रही है, f dash y upon x first equation में ही मिल रहा है, यहाँ पर f dash y upon x मिल रहा है, यहाँ पर देखें तो वाई अपॉन एक्स मिल रहा है, तो यहाँ पर हमें वाई अपॉन एक्स मिल रहा है, बस केवल फर्क इतना है कि एक प्लस में आ रहा है और एक माइनस में आ रहा है, तो दोनों को ऐड कर देंगे तो रिजल्ट क्या मिलेगा हमें, जीरो मिल जाएगा जो हमें चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर मिलेगा x del u upon del x plus y del u upon del y is equal to क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो हमें मिल जाएगा। उम्मीद है ये पूरी तरह से अब आपको समझ में आ गया होगा न्यूमेरिकल। इसको प्रैक्टिस करने के लिए हम एक न्यूमेरिकल और लेते हैं ताकि जो Partial Differential का जो कॉन्सेप्ट है वो हमें अच्छे से समझ में आ जाए। सेकंड इक्वेशन गिवन है u equal to log tan x plus tan y plus tan z और प्रूफ करना है sine two x del upon del x plus sine two y del upon del y and so on equal to two ये होता है। तो पहले जो हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ से हम क्या करते हैं, del u upon del x की जो इन्फॉर्मेशन है वो निकाल लेते हैं, वो क्या हमें मिलेगी। पर क्या डायरेक्ट मिल जाएगा? नहीं, क्योंकि यहाँ पे लॉग दिया हुआ, तो एक काम करते हैं एंटी लॉग ले लेते हैं, ठीक है। तो क्या मिलेगा हमें यहाँ पर, हमें मिलेगा e की power u is equal to tan x plus tan y plus tan z, ये हमें यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम इस पूरी इक्वेशन का डिफरेंशियल निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर e का अगर हम e की पावर u का डिफरेंशियल निकालेंगे तो क्या मिलेगा हमें, e की पावर u ही मिलेगा, साथ में क्या होगा ये del u upon del x, क्योंकि हमें x के रेस्पेक्ट में निकालना है। यहाँ पर हमें जो y वाली टर्म है सारी कांस्टेंट रखनी है। यहाँ पर तीन वेरिएबल x, y और z, यहाँ तीन वेरिएबल है, ध्यान देना, ठीक है। तो x के रेस्पेक्ट में निकालना है तो x वाले टर्म को हम लेंगे, बाकी सभी हम कांस्टेंट रखेंगे। अगर ऐसा होता है तो सिर्फ टेन एक्स मिलेगा हमें सेक स्क्वायर एक्स और बाकी के जीरो हो जाएंगे क्योंकि हमने कांस्टेंट ले रखे हैं, ठीक है। ऐसे ही हम y के रेस्पेक्ट में निकालेंगे तो del u upon del y मिलेगा, क्या मिलेगा मुझे यहाँ पर, सेक स्क्वायर y मिलेगा। ठीक, ऐसे ही हमें निकालना है z के रेस्पेक्ट में, क्या मिल जाएगा, सेक स्क्वायर z। थोड़ा सा इनको हम रीअरेंज और कर लेते हैं क्योंकि सिर्फ हमें del u upon del x चाहिए, तो यहाँ पर e की पावर माइनस यू लिख सकते हैं और लिखेंगे हम सेक स्क्वायर एक्स। ठीक ऐसे ही del u upon del y e की power minus u sec square y, और यहाँ से हम निकाल सकते हैं del u upon del z equal to e की power minus u sec square z। अब ये जो हमने इंफॉर्मेशन निकाली है del u upon del x, del u upon del y, del u upon del z, इसको हम इस क्वेश्चन का जो लेफ्ट हैंड साइड है इसमें हम पुट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं साइन टू एक्स, इसकी जगह लिखेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, e की power minus u sec square x लिखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर del u upon del x है, ठीक है, प्लस साइन टू वाई लिखेंगे हम यहाँ पर, और क्या मिलेगा हमें यहाँ पर, e की power minus u sec square y plus sine two z e की power minus u sec square z. अब यहाँ पर हम देखें तो e की पावर माइनस यू हर एक टर्म में दी हुई है, तो e की पावर माइनस यू को हम कॉमन लेकर के बाहर कर देते हैं और यहाँ पर हम लिखेंगे साइन टू एक्स है तो साथ में एक काम और करते हैं, जो साइन टू एक्स इसका फॉर्मूला भी हम लिख देते हैं और सेक स्क्वायर एक्स है उसको भी हम यहाँ पर रिप्लेस कर देते हैं कॉस की फॉर्म में, ठीक है। तो साइन टू एक्स का क्या होता है, two sine x cos x, और यहाँ हम लिख सकते हैं इसके लिए कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। सेम यहाँ पर हमें लिखना होगा two sine two y sorry sine y cos y upon cos square y plus two sine z cos z upon cos square z, इस तरह से लिख सकते हैं। अब जरा यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, एक कॉस से एक कॉस गायब हो जाएगा, कॉस वाई से एक कॉस वाई गायब, कॉस जेड से एक कॉस जेड गायब हो गया। अब देखो जरा गायब होने से क्या हमें इंफॉर्मेशन मिली, टू हर एक टर्म आ रहा है, टू को भी हम कॉमन ले लेंगे, टू को हम कॉमन ले लेंगे यहाँ से। और जरा देखो साइन अपॉन क्या बचेगा यहाँ पर, एक कॉस गायब हुआ तो साइन अपॉन कॉस, यहाँ भी क्या मिलेगा साइन अपॉन कॉस, और यहाँ क्या मिलेगा साइन अपॉन कॉस हमें यहाँ पर मिलेगा। तो अब इसको रीअरेंज कर लें पूरी इक्वेशन को। चलो तो टू हमने कॉमन करके बाहर कर लिया, माइनस क्यू बचेगा, अंदर देखो क्या मिलेगा हमें यहाँ पर tan x sine x upon cos x, ठीक है, sine y upon cos y tan y, और ये क्या मिलेगा मुझे टेन जेड। देखो जरा टेन एक्स टेन वाई और टेन जेड ये किसके इक्वल है, ये ई की पावर यू के इक्वल है। ये जरा इस इक्वेशन को देखो, tan x tan y tan z किसके बराबर आया है, ई की पावर यू के बराबर आया है। अगर ऐसा है तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, ई की पावर यू हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे टू ई की पावर माइनस यू और यहाँ पर आ जाएगा ई की पावर यू। देखो जरा देखो क्या हो रहा है, ई की पावर माइनस यू और ई की पावर यू दोनों कंबाइन होकर के ई की पावर जीरो मिलेगा और ई की पावर जीरो की वैल्यू वन होती है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं इसको is equal to two dot one. Result क्या आ गया, टू आ गया। यही हमें प्रूफ करना था, तो यहाँ पर लिख सकते हैं L H S is equal to R H S, ऐसा हम यहाँ पर लिख सकते हैं। उम्मीद है पूरी तरह से Partial Differential का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा, किस तरह से Partial Differential के कॉन्सेप्ट को हम न्यूमेरिकल के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं और उसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, हाँ अपने फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलना।